क्लास सेवन्थ हिस्ट्री चैप्टर नंबर वन हजार वर्सों के दौरान हुए परिवर्तनों की पड़ताल मानचित्र एक और दो पर नज़र डालिए मानचित्र एक अरभ भुगोल विता अल इद्रिसी ने 1154 में बनाया था यहां जो नक्षा दिया गया है वो उसके द्वारा बनाये गए दुनिया के बड़े मानचित्र का एक हिस्सा है और भारतिय उप महादूइप को दर्शाता है मानचित्र दो एक फ्रांसेसी मानचित्र कार ने 1720 में बनाया था दोनों नक्षे एक ही इलाके के हैं मगर उनमें काफी अंतर है अल इद्रिसी के नक्षे में दक्षिन भारत उस जगह है जहां हम आज उत्तर भारत ढूंडेंगे और स्रिलंका का द्वीब उपर की तरफ है जगहों के नाम अर्भी में दिये गए हैं और उनमें कुछ जाने पहचाने नाम भी हैं जैसे कि उत्तर प्रदेश का कन्नौज मानचित्र दो पहले मानचित्र के बनने के लगभग 600 वर्स बाद बनाये गया इस कालवधी में उप महाद्वीब के बारे में सुचनाएं काफी बदल गई थी यह नक्षा हमें ज़्यादा परिचित लगेगा उसमें विशेश कर 30 ए इलाकों के बारीक ब्योरे देखकर आश्चर होता है यूरोप के नाविक तथा ब्यापारी अपनी समुद्र यात्रा के लिए इस नक्षे का इस्तेमाल किया करते थे देखें अध्याएच 6 इतनी ही महत्वपूर्ण एक और बात यह है कि दुसरे युग तक मानचित्र अंकन का विज्ञान भी बहुत बदल गया था इतिहास कर जब बीते युगों के दस्तावेजों, नक्षों और लेखों का अध्यन करते हैं तो उनके लिए उन सुचनाओ के संदर्भों का उनके भिन भिन इतिहासिक प्रिष्ट भूमियों का ध्यान रखना जरूरी होता है नई और पुरानी शब्दावली अगर समय के साथ-साथ सुचनाओ के संदर्भ बदलते हैं तो भाशा और अर्थों के साथ क्या होता है एतिहासी का विलेक कई तरह की भाशाओं में मिलते हैं और ये भाशाएं भी समय के साथ साथ बहुत बदली हैं। उधारन के लिए मध्ययोग की फारसी आधोनिक फारसी भाषा से भिन्य है या भिन्यता सिर्फ व्याकरण और शब्द भंडार में ही नहीं आई है समय के साथ शब्दों के अर्थ भी बदल जाते है उधारन के लिए हिंदुस्तान शब्द ही लीजिए आज हम इसे आधोनिक राष्ट राज भारत के अर्थ में लेते हैं 13 सदी में जब फारसी के इतिहासकार मिनहाज एसी राज ने हिंदुस्तान शब्द का परियोग किया था तो उसका आशए पंजाव, हर्याना और गंगा यमुना के बीच में इस्थित इलाकों से था उसने इस शब्द का राजितिक अर्थ में उन इलाकों के लिए इस्तेमाल किया जो दिल्ली के सुल्तान के अधिकार छितर में आते थे सल्तनत के प्रसार के साथ साथ इस शब्द के अंतरगत आने वाले छितर भी बढ़ते गए लेकिन हिंदुस्तान शब्द में दक्षिन भारत का समवेश कभी नहीं हुआ इसके विपरीत सुल्हमी सदी के आरंब में बावर ने हिंदुस्तान शब्द का प्रियोग इस उप महादीप के भुगोल, पशुपक्षियों और यहां के निवासियों की संस्कृति का वर्णन करने के लिए किया यहां प्रियोग 14. सदी के कवी अमीर खुसरो द्वारा प्रियोक्त शब्द हिंद के ही कुछ-कुछ समान था मगर जहां भारत को एक भौगोलिक और सांस्कृतिक सत्यू के रूप में पहचाना जा रहा था वहां हिंदुस्तान शब्द से वे राजनितिक और राष्ट्रिय अर्थ नहीं जुड़े थे जो आज हम जोडते हैं किसी भी शब्द का प्रियोग करने में एतिहासकारों को बहुत सावधान रहना चाहिए क्योंकि अतीत में उन शब्दों के कुछ अलग ही अर्थ थे उदारन के लिए विदेशी जैसा तीजा साथा शब्द ही ले लीजिए हमारे लिए आज इसका मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जो भारतिय नहो मद्योग में मानो किसी गाउं में आने वाला है कोई भी अंजाना व्यक्ति जो समाज या संस्कृति कांग न हो विदेशी कहलाता था ऐसे व्यक्ति को हिंदी में पर्देशी और फार्सी में अजनभी कहा जा सकता है इसलिए किसी नगरवासी के लिए वनवासी विदेशी होता था किन्तु एक ही गाउं में रहने वाले दो किसान अलग-अलग धार्मे किया जाती परंपराओं से जुड़े होने पर भी एक दुसरे के लिए विदेशी नहीं होते थे मानचित्र एक बारहवी सदी के भुगोल वित्ता अल-इद्रिसी का बनाया हुआ दुनिया के नक्से का एक हिस्सा जिसमें भारतिय उप महाद्वीब को भुमी से समुद्र तक दिखाया गया है मानचित्र दो अठारहवी सदी के आरम में ग्विलाम दलिसले के एटलस नुवो के अनुसार यह उप महाद्वीब लेकिन अब भीत्री इलाकों पर नज़र डालें क्या इन में भी उतने ही ब्योरे हैं जितने समुद्र तटवाले हिस्से में गंगा के मार्ग को देखें इसे किस तरह से दर्शाया गया है इस मानचित्र में तटिये और भीत्री इलाकों के बीच ब्योरों और बारेकी का जो अंतर है आपके ख्याल में उसका कारण क्या है इतिहासकार और उनके स्रोत इतिहासकार किस युग का ध्यन करते हैं और उनकी खोज की प्रिकृति क्या है इसे देखते हुए वे अलग-अलग तरह के स्रोतों का सहारा लेते हैं उदारन के लिए पिछले साल आपने गुप्त वन्च के सासकों और हर्सवर्धन के बारे हैं पढ़ा इस पुस्तक में हम मोटे तोर पर साथ सौ से सत्रसों पचास इस्वी तक लगभग हजार वर्सों के बारे हैं पढ़ेंगे इस काल के अध्यन के लिए इतिहासकार जिन सुरतों का परियोग करते हैं उनमें आपको बहुत सी बाते ऐसी मिलेंगी जो पिछले युग से वैसी ही चली आ रही है इतिहासकार इस काल के बारे में सुचना इकठी करने के लिए अभी भी सिकों, शिलालेखों, अस्थापत्य, भवन निर्मानकला तथा लिखित सामगरी पर निर्भर करते हैं पर कुछ बातें पहले से काफी भिन भी हैं, इस युग में प्रमानिक, लिखित सामगरी की संक्या और विवीदता आश्चरजनक रूप से बढ़ गई इसके आगे इतिहासकार सुचनाओं के दूसरे परकार के सुरतों का इस्तेमाल धीरे-धीरे कम करने लगे इस समय के दोरान कागज, क्रमशह, सस्ता होता गया और बड़े पैमाने पर भी उपलब्ध होने लगा लोग धर्म ग्रंत, शासकों के विरतांत, संतों के लेखन तथा उपदेश, अरजियां, आदालतों के दस्तावेज, हिसाब तथा करों के खाते आधी लिखने में इसका उप्योग करने लगे धनी व्यक्ति, शासक जन, मठ तथा मंदिर पांडूलेपियां एकत्रित किया करते थे इन पांडूलेपियों को पुस्तकालियों तथा अभी लेखा गारों में रखा जाता है इन पांडूलेपियों था दस्तावेजों से एतिहासकारों को बहुत सारी विस्त्रिक जानकारी मिलती है मगर साथ ही इनका उपयोग कठिन है उन दिनों छापे काने तो थे नहीं इसलिए लिपिक या नकल नवीस हाथ से ही पांडूलेपियां की परतिकर्ती बनाते थे अगर आपने कभी किसे मित्र के ग्रहकारी की नकल उतारी है तो आप जानते होंगे कि यह काम आसान नहीं है कभी कभी आपको अपने मित्र के लिखावट समझ में नहीं आती होगी पांडूलेपि की प्रतिलेपि बनाने भी कुछ-कुछ यही होता है प्रतिलेपियां बनाते हुए लिपिक छोटे-मोटे फेर बदल करते चलते थे कहीं कोई शब्द, कहीं कोई वाक्य सदी दर सदी प्रतिलेपियों के भी प्रतिलेपियां बनती रही और अंधता एक ही मूल गरंथ की भिनभिन परतिलीपियां एक दुसरे से बहुत ही अलग हो गई इससे बड़ी गंभीर समस्या उत्पन हो गई क्योंकि आज हमें लेखक की मूल पांडुलिपी शायद ही कहीं मिलती है हमें बाद के लेखकों दौरा बनाई गए परतिलीपियां पर ही पूरी तरह निर्भर रहना पड़ता है इसलिए इस बात का अंदाज लगाने के लिए कि मूलता लेखक ने क्या लिखा था इतिहासकारों को एक ही गरंद की विविन परतिलीपियों का अध्यन करना पड़ता है कई बार लेखक स्वयम भी समय समय पर अपने मूल विर्तांत में संसोधन करते रहते थे चौदहवी सताबदी के इतिहासकार जियाओ दिन बर्नी ने अपना विर्तांत पहली बार 1356 में और दुसरी बार इसके दो वर्स बाद लिखा था दोनों में अंतर है लेकिन 1971 तक इतिहासकारों को पहली बार वाले विर्तांत की जानकारी ही नहीं थी यह पुस्तकालियों के विशाल संग्रहों में कहीं दवा पड़ा था कागज का मुल्य इन दो प्रसंगों की तुलना कीजिए पहला तेरहवी सदी के मद्ध में एक विद्वान को एक पुस्तक की परतिलीपी की जुरत पड़ी उसके पास उतना कागज नहीं था इसलिए उसने एक ऐसी पांडुलीपी को धो डाला जिसकी उसे जुरुत नहीं थी और उसके कागज को सुखा कर उसका इस्तेमाल कर लिया दूसरा एक सदी बाद अगर आप बजार से कोई खादपदार खरीते तो हो सकता है कि आपकी किस्मत अच्छी होती और दुकांदार ववस्तु कागज में लपेट कर देता तो कागज कावधिक महगा था और कब आसानी से उपलग था तेरह मिशत अबदी में या चौदह मिशत अबदी में अभिलेकागार ऐसा अस्थान जहां दस्तावेजों और पांडूलीपियों को संग्रहित किया जाता है आज सभी राश्ट्रिये और राज सरकारों के अभिलेकागार होते हैं जहां वे अपने तमाम पुराने सरकारी अभिलेख और लेन देन के ब्योरों का रिकॉर्ड रखते हैं। चित्र एक यह एक लगुचित्र की प्रतिकृती है जिसमें एक लिपिक किसी पांडु लिपी की नकल कर रहा है। इस चित्र का आकार सिर्फ 10.5 cm, 7.1 cm है। इस चोटे आकार के कारण इसे लगुचित्र या मिनियेचर कहा जाता है। कभी-कभी इन लगुचित्रों का प्रयोग लेख में आई पांडु लिपियों को असपश्टता प्रदान करने के लिए किया जाता था। ये इतने सुन्दर होते थे कि आगे चलकर संग्रह करता अक्सर इन चित्रों को पांडु लिपियों से अलग करके बेचने लगे थे। नए सामाजिक और राजनितिक समूह। सन साथ सो और सतर सो पचास के बीच के हजार वर्सों का अध्यन इतिहासकारों के आगे भारी चुनोती रखता है। मुखिरुप से इसलिए कि इस पूरे काल में बड़े पैमाने पर और अनेक तरह के परिवर्तन हुए। इस काल में अलग-अलग समय पर नई प्रादोगिकी के दर्शन होते हैं जैसे सिचाई में रहट, कताई में चर्खे और युद्ध में आगने यास्त्रों, बारूद वाले हथियार का इस्तेमाल। इस उप महाद्विप में नई तरह का खान पान भी आया, आलू, मक्का, मिर्च, चाई और काफी। ध्यान रहे कि ये तमाम परिवर्तन, नई प्रादोगिकियां और फसलें उन लोगों के साथ आये जो नए विचार भी लेकर आये थे। परिणाम सुरुक यह काल आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक परिवर्तनों का भी काल रहा। अध्याए पांच, छे और साथ में आप इनमें से कुछ के बारे में जानेंगे। इस युग में लोगों की गतिशीलता एक अस्थान से दुसरे अस्थान पर आना जाना भी बहुत बढ़ गया था। अवसर की तलाश में लोगों के जुंड के जुंड दूर दूर की आत्राएं करने लगे थे। इस उप महादीप में अपार संपदा और अपना भाग की ग पूतर से निकला है। आठवी से चौदावी सदी के बीच यह नाम आम तोर पर युद्धाओं के उस समूह के लिए परियुक्त होता था जो शत्रिय वर्ण के होने का दावा करते थे। राजपूत शब्द के अंतरगत केवल राजा और सामंत वर्ग ही नहीं बलकि वे सेन पती और सैनिक भी आते थे जो पूरे उप महाद्रीप में अलग-अलग शास्कों की सेनाओं में सेवा रत थे। कवी और चारन राजपूतों की आचार सहीता प्रबल, पराक्रम और स्वामिभक्ति का गुनगान करते थे। इस युग में राजितिक दृष्टी से महत्तों हासिल करने के अफसरों का लाव, मराठा, सिक, जाट, अहोम और कायस्त, मुखितल लिपिकों और मुन्शियों का कारी करने वाली जाती आदिसमोहों ने भी उठाया। इस पूरे काल के दोरान क्रमशा जंगलों की कटाई हो रही थी और खेती का इलाका बढ़ता जा रहा थ कुछ शित्रों में परिवर्तन अन्य शित्रों की अफेक्षा अधिक तेजी से और पूरे तोर पर हुआ। ये मालिक वर्क की बेगार करनी पड़ती थी। परिणाम सुरूप किसानों के बीच आर्थिक और सामाजिक अंतर उभरने लगा। कुछ के पास जदा उपजाओ जमिन होती थी। कुछ लोग मवेशी ही पालते थे। और कुछ लोग खेती से खाली समय में दस्तकारी आदि का कुछ काम कर लेते थे। जैसे जिसे समाज में अंतर बढ़ने लगे, लोग जातियों और उप जातियों बाटे जाने लगे और उनकी प्रिष्ट भूमी और ब्यवसाई के अधार पर उन्हें समाज में उंचा या नीचा दर्जा दिया जाने लगा। ये दर्जे अस्थ जातियों के अपने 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 नियम बनाती थी, इन नियमों का पालन जाती के बड़े बुजर्गों की एक सभा करवाती थी, जिसे कुछ हिलाकों में जाती पंचायत कहा जाता था। लेकिन जातियों को अपने निवास के गाउं के रिवाजों का पालन भी करना पड़ता था। इसके अलावा कई गाउं पर मुखियाओं का शासन होता था, मिल मिलाकर वे किसी राजी की एक छोटी इकाई भर होती थी। परियावास इसका तातपरिक किसी भी छेत्र के परियावरन और वहां के रहने वालों की सामाजिक और आर्थिक जीवन शैली से है। इस अनुभाग में जो प्रादवगी की ये आर्थिक, समाजिक और सांस्कृतिक परिवर्तन वर्णित है, उन में से कौन-कौन से परिवर्तन आपकी समझ में आपके शहर या गाउं में सबसे महतुपून रहे।